Good evening everybody and welcome to Kreatryx YouTube channel my dear friends. We are back with another episode of Learn Engineering और आज मैं आपके लिए लेके आ गया हूं Working of a Refrigerator. आज आप जानोगे बेटा कैसे एक Refrigerator काम करता है, क्या टेक्नोलॉजी है इसके पीछे, क्योंकि मैंने देखा था मुझे काफी बच्चे डिमांड कर रहे थे कि सर रेफ्रिजरेशन के बारे में भी हमको बेसिक आइडिया दो। वैसे तो मैं आपको एक चीज बताऊं बेटा, ये सारी टेक्नोलॉजी मैकेनिकल के अंदर पढ़ी जाती है, बट हमारे इलेक्ट्रिकल इंजीनियर्स का भी अधिकार है, इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियर्स का भी अधिकार है इसके बेसिक फंक्शनैलिटी को समझे। तो चलिए चलते हैं आज की इस मजेदार जर्नी पे और फायदा उठाते हैं इस सीरीज का। तो but before we start let me introduce myself. मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त ankit goyal, जिसका गेट में दो बार ए I R one रहा है बेटा 2014 और 18 के अंदर। इसके अलावा मुझे प्रेसिडेंट की तरफ से गोल्ड मेडल दिया गया जब मेरा ग्रेजुएशन पूरा हुआ आईआईटी से। आज तक मैं 2 लाख से भी ज्यादा बच्चों को ट्रेन कर चुका हूं फॉर गेट एंड ESE, और अभी मैं Unacademy में वर्क कर रहा हूं as a director for GATE department. अब मेरे बारे में ये सारी बातें बहुत से बच्चे जानते हैं, लेकिन मैं कहता हूं सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है। इंपॉर्टेंट बात यह है बेटा, ये जो चैनल है इसने लाइफ में रेवोल्यूशन ला दिया है इंजीनियर्स के, क्योंकि यहां पे जो टीचर्स हैं वो बिल्कुल निस्वार्थ होके, बिल्कुल सेल्फलेस होकर के टीचिंग करते हैं, ज्यादा से ज्यादा फ्री कंटेंट बच्चों तक पहुंचाते हैं और ये मेक श्योर करते हैं जिन बच्चों के पास कोई रिसोर्सेज नहीं है वो भी सफल बन सकें, वो भी आगे इस देश के टॉप इंजीनियर्स बन सकें, बड़ी जॉब्स पा सकें, हायर स्टडीज के लिए जा सकें। लेकिन बेटा हमारे इनिशिएटिव्स आप तक सिर्फ यूट्यूब से नहीं पहुंचते बल्कि Unacademy ऐप से भी पहुंचते हैं। तो Unacademy ऐप सब लोग अपने फोन में इंस्टॉल कर लीजिए, उसके बाद हमारे सभी फ्री इनिशिएटिव्स को एंजॉय कीजिए, बस उन्हें अनलॉक करने की देरी है using the code Ankit ESE। चलिए तो आ जाते हैं बेटा आज के टॉपिक पे, Working of our Refrigerator. कैसे Refrigerator इतना ठंडा हो जाता है कि ये पोलर बियर भी उसके अंदर सर्वाइव कर जाता है, चलिए जानते हैं। तो बच्चों वर्किंग प्रिंसिपल क्या है? Refrigerator works by causing the refrigeration refrigerant circulating inside to change from a liquid to a gas. बेटा इसके अंदर ना एक कूलिंग मटेरियल होता है जिसे रेफ्रिजरेंट कह रहे हैं, उसे हम लिक्विड से गैस में चेंज करते हैं by a process called evaporation. अब लिक्विड से गैस में जब ये चेंज होता है ना, तो ये बाहर की जो आपका अंदर फ्रिज के अंदर की हीट है उसे एब्जॉर्ब कर लेता है। क्या कर लेता है? फ्रिज के अंदर की हीट को, Refrigerator के अंदर की हीट को एब्जॉर्ब कर लेता है और अंदर कूलिंग इफेक्ट प्रोड्यूस कर देता है। तो यार देखो इसके अंदर क्या होगा, मेन कंपोनेंट्स की अगर बात करें, कंप्रेसर होता है जो कि क्या करेगा, हाई प्रेशर गैस में कन्वर्ट करेगा, sorry high pressure liquid.
कंडेंसर होगा। कंडेंसर क्या करता है? जो गैस बन गया है रेफ्रिजरेंट उसे वापस लिक्विड में कन्वर्ट करके कंप्रेसर में डालेगा। इवेपोरेटर होता है जो कि उस लिक्विड को गैस में कन्वर्ट करता है by the surrounding heat. Capillary tube होती है और थर्मोस्टेट होता है। थर्मोस्टेट क्या करेगा? टेम्परेचर चेक करेगा। एक फीडबैक कंट्रोल सिस्टम बनाना पड़ेगा, तभी तो भैया डिजायर्ड टेम्परेचर पे सेट कर पाओगे। अगर थर्मोस्टेट नहीं होगा तो यू नेवर नो कि कूलिंग जरूरत से ज्यादा है या कम है। आपने देखा होगा फ्रिज के अंदर रेगुलेटर होता है जिससे कि हम सेट कर देते हैं कि कितना हमको कूलिंग चाहिए, लेकिन ये कैसे मेक श्योर करोगे कि जितना चाहिए उतना ही मिल रहा है? उसके लिए फीडबैक मैकेनिज्म होगा, एक सेंसर होगा। वो सेंसर कौन है? थर्मोस्टेट। अब देखो बेटा इसकी वर्किंग, यहां पे आप ये देखो, आपने फ्रिज के पीछे देखा होगा एक कंप्रेसर रखा रहता है। पुराने फ्रिजेस में तो काफी इजीली ये विजिबल होता था। इसके अंदर ना लिक्विड फॉर्म में होता है रेफ्रिजरेंट। इसके अंदर किस फॉर्म में होता है? लिक्विड फॉर्म में। अब देखो इसके अंदर क्या होता है, जब बेटा लिक्विड फॉर्म में होता है ना, तो यहां से आपका, यहां से आपका लिक्विड फ्लो करता है, फिर ये इवेपोरेटर कॉइल से फ्लो करता है। इवेपोरेटर कॉइल क्या करती है, ये जो फ्रिज के अंदर की हीट है वो ये लिक्विड एब्जॉर्ब कर लेता है और वो गैस में कन्वर्ट हो जाता है और अंदर आपकी ठंडक पैदा हो जाती है, अंदर कूलिंग पैदा हो जाती है। कैसे? जो भी हीट थी वो ये इवेपोरेटर कॉइल उस रेफ्रिजरेंट को दे देती है। अब ये रेफ्रिजरेंट वापस कंप्रेसर के अंदर आता है गैस फॉर्म में, जिसे ये वापस से कंप्रेसर किसमें कन्वर्ट कर देता है? लिक्विड के अंदर। तो बेटा यहां पे क्लोज लूप बनाना पड़ता है और जब कंप्रेसर के अंदर लॉस ऑफ रेफ्रिजरेंट हो जाता है तो दोबारा से उसके अंदर लिक्विड भरवाया जाता है। ठीक है, जब आपका Refrigerator काम करना बंद कर देता है ना तो उसके कंप्रेसर को ही रिपेयर करते हैं। तो इसके अंदर जो रेफ्रिजरेंट है वो फाइनाइट अमाउंट में है, उसको वेस्ट नहीं कर सकते। इसीलिए जो रेफ्रिजरेंट जाके हीट एब्जॉर्ब किया है वो वापस कंप्रेसर में आएगा, वापस से कंप्रेस होके लिक्विड बनेगा, फिर अगली साइकिल के लिए फिर से चला जाएगा वापस। तो देखो भाई, to keep a refrigerator working you need to get the gaseous refrigerant back to its liquid state. तो बेटा इसको कंप्रेस करना है हायर प्रेशर और हायर टेम्परेचर पे, इसके लिए कंप्रेसर काम करता है। ठीक है, जब कंप्रेसर अपना काम कर देता है तो गैस जो होती है ना वो हाई प्रेशर में होती है और बहुत ही हॉट होती है, जिसे कूलिंग दी जाती है कंडेंसर की मदद से। देखो ये जो लाल दिख रहा है ना, इसका मतलब है हॉट है। तो जब ये हॉट गैस यहां से पास होती है तो ये कूल डाउन हो जाती है क्योंकि ये एटमॉस्फेयर में अपनी हीट रेडिएट करती है। कभी भी अगर आप Refrigerator के पीछे खड़े होके देखोगे ना तो आपको नजर आएगा उसके अंदर काफी गर्मी होती है। ठीक है, तो it needs to be cooled which is done in condenser. Condenser mounted होता है बैक ऑफ द Refrigerator पे।
जब कूल ऑफ हो जाती है ना गैस तो वो वापस से लिक्विड में चेंज हो जाती है। लिक्विड में चेंज हो जाती है तो वापस से इवेपोरेटर कॉइल से पास होके फिर से किसमें आ जाती है, कंप्रेसर में। तो कंप्रेसर क्या करता है, ये जो इवेपोरेटर से गैस आ रही है इसको बहुत हाई प्रेशर पे कन्वर्ट कर देता है, इसका प्रेशर बहुत हाई कर देता है और फिर कंडेंसर कॉइल से उसे वापस भेजता है। कंडेंसर कॉइल से वो वापस क्या बन जाती है, लिक्विड, और लिक्विड बन जाती है फिर से अंदर के Refrigerator की हीट को एब्जॉर्ब कर लेती है। तो ये आपका बेटा एक क्लोज साइकिल, क्लोज लूप चलता रहता है लगातार, जिससे कि लगातार कूलिंग पैदा होती रहती है। तो उम्मीद करता हूं आपको अच्छा लगा होगा जान करके कि क्या होता है। तो कंप्रेसर का वर्क क्या है, to convert the gas into high pressure. Condenser का वर्क क्या है, to convert the gas into liquid. Evaporator का काम क्या है, to absorb the heat from the refrigerator and convert the liquid back into gas, और वो गैस वापस से किसमें आ जाती है, कंप्रेसर के अंदर। तो कंप्रेसर के अंदर ना रेफ्रिजरेंट या वो गैस भरवाई जाती है। कई बार जब फ्रिज कूलिंग नहीं करता तो ये कहते हैं इसकी गैस खत्म हो गई या गैस लीक हो गई, तो इसके अंदर वापस से वो गैस फिलअप करानी पड़ती है। ठीक है, तो बेटा अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कीजिएगा और अपने सभी फ्रेंड सर्कल में शेयर जरूर कीजिए ताकि सबको मालूम चले इस तरह के इनिशिएटिव्स और इस तरह के इंफॉर्मेशन। और अगर आप लोग चाहते हो मुझसे मशीन लाइव पढ़ना तो बेटा जल्दी से प्लस पे आ जाओ। डेली चार घंटे मशीन पढ़ा रहा हूं, इसके अलावा भी 45 मिनट्स में डाउट्स के लिए दे रहा हूं, तो ऑलमोस्ट आप ये मान सकते हो डेली फाइव आवर्स का इनपुट मैं प्लस पे दे रहा हूं। तो अब मेरे साथ अगर पांच घंटे डेली स्पेंड करोगे तो बेटा ऑब्वियसली आपकी नॉलेज इंक्रीज होगी, आपके आधे से ज्यादा डाउट क्लियर हो जाएंगे और डेफिनेटली आप लाइफ में काफी आगे बढ़ जाओगे, तैयारी में काफी आगे बढ़ जाओगे। ठीक है, और प्लस पे आना है तो बेटा one year fees is thirty two four fifty, two year forty seven two hundred. तो जल्दी से आ जाओ। कोड आप जानते हो अंकित ESE, ये कोड आपको इमीडिएट टेन परसेंट डिस्काउंट भी दिलाएगा और मेरी पर्सनल गाइडेंस में भी ले आएगा। और इसके अलावा मेरे टेलीग्राम चैनल से आप लोग जुड़ जाइए, T dot M E slash gate A I R one. यहाँ डेली नोट्स, नोटिफिकेशन और डेली क्वेश्चन आंसर आपको प्रोवाइड किया जाता है। और वीडियो अच्छी लगी हो तो यार लाइक शेयर करने में बिल्कुल मत शर्माना, कर देना खुल करके, और सब्सक्राइब कर लो इस चैनल को, अभी तक नहीं किया तो गुनाह कर रहे हो मेरे दोस्त। और वो बेल आइकन दबा देना ताकि नोटिफिकेशन आता रहे जब जब नई वीडियो आती है। तो मिलेंगे अगले एपिसोड में इसी तरह के मजेदार कंटेंट के साथ। तब तक बेटा अपनी तैयारी को ऐसे ही कंटिन्यूड रखें, ऐसे ही आग लगाते रहें, मचाते रहें। Let's crack it.